हेलो फ्रेंड्स मैं पूजा देशी फूड रॉकर्स में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्थी टेस्टी सबजी इसे बनाना सिंपल है फ्रेंड्स यहां मैंने पंकिन ले आए पांसो ग्राम मेडियम साइज में कट किये वे एक गाजर बड़ा कट के आवा एक छोटा चमच दाना में थी एक हरी मेर्च तीन से चार कली लसन की और एक टमाटर बड़ा कटावा देखे टमाटर यूज करे फ्रेंड्स इसे टेस्ट अच्छा आएगा सबसे पहले एक कड़ाई में तेल को गरम कर लेते हैं तीन से चार चोटे चमच बहुत ज़्याद अगर हम एट करेंगे और पमकिन तो दाना मेथी एक छोटा चमच मैं तेल में डालूंगी दाना मेथी को भी अच्छे से भून लेंगे तड़का लेंगे और थोड़ा सा जीरा इन सब को हम अच्छा गोल्डन ब्राउन होने देंगे देखे अब इसमें तीन से चार कली लस लसन आपको पसंद ना हो फ्रेंड्स तो ना डालें यह ओप्शनल है अब हरी मिर्च डालेंगे एक कटी वी हरी मिर्च लसन और दाना मेती सबको हम अच्छी तरह पका लेंगे फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक देखे अब इसमें एक बड़ा गाजर कटाव मैं एड़ कर रही हूं गाजर को भी हम अच्छे से मेक्स करके थोड़ा फ्राई कर लेते हैं ताकि जो बगार में उसका टेस्ट है फ्लेवर है बहुत अच्छा आएगा यहां पर मैंने पंकिन कट करके रखा है 500 ग्राम मेडियम साइज के वो मैं इसमें एड़ कर रही हूं कि देखें कि सारे पंकिन को एड़ कर देंगे उपर से बहुत सकत होता है अंदर से उतना ही नरम होता है यह सबजी तीन से पांच मिनिट में बनके तयार हो जाएगी इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं बगार में गाजर में पंकिन को हम अच्छी तरह मेक्स कर गैस का फ्लेम आप मीडियम रखें मीडियम फ्लेम में आप इसे फ्राई करें देखें अब थोड़े मसाले एड़ कर देते हैं जैसे आधा चमच नमक एक चोथाई चमच हल्दी आधा चमच लाल मिर्च आधा चमच धनिया तो सारे मसालों को हम अच्छी तरह मेक्स कर लेंगे पंकिन में कदू में कई जगा इसे कदू भी कहा जाता है फटा फट बनके ये सबजी तैयार हो जाती है इससे ढखन लगा के एक मिनिट के लिए हम होने देंगे थोड़ा सा मेक्स करेंगे ढखन हाटा कर आप देखेंगे ह मैंने बहुत जल्दी टमाटर एड़ कर दिया क्योंकि ये सबजी बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है बहुत ही स्वादिष्ट होती है और गाजर भी खाने में बहुत अच्छा लगता है इसका कॉंबिनिशन बहुत अच्छा है इसे ढखकन लगा कर जादा नहीं द थैंक यू फ्रेंट्स